जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस छोटे से वीडियो में। यह वीडियो उन सभी भाइयों के लिए है जो इस बारी उत्तर प्रदेश पीसीएस प्री का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम समझेंगे normalization vivad क्यों है और जो आयोग का एक संकेत है आपके नोटिफिकेशन को लेकर, आपके एग्ज़ाम डेट को लेकर, वो क्या है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले normalization के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए, पूरे अगर बात करें पूरे उत्तर प्रदेश में सभी जो उत्तर प्रदेश पीसीएस के एस्पायरेंट हैं उन्होंने धरना दे रखा है, उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई है इस बात को लेकर कि जो उनका एग्ज़ाम है वो सिर्फ एक डेट पे होना चाहिए। अगर दो डेट पे होता है तो normalization का एक फालतू का यहाँ पे पचड़म सामने आएगा। अब ये फालतू का पचड़म क्यों है? क्योंकि आयोग कैसे तय करेगा कि कौन सा पेपर इजी था, कौन सा पेपर टफ था। ठीक है, यहाँ पे जो भी यूपी पीसीएस एस्पायरेंट हैं जिनको एग्ज़ाम देना है, उन्होंने क्वेश्चन रेज किया है कि अगर किसी बच्चे को किसी आंदोलन के बारे में जानकारी है, किसी आंदोलन के बारे में जानकारी नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे सिर्फ जानकारी का विषय है, कैसे आयोग तय करेगा कि कौन सा आंदोलन पूछा जाना कठिन था, कौन सा आंदोलन पूछा जाना सरल था। ठीक है, और ऊपर से एक विवाद और है, एक बात बताएँ, जब सिर्फ जो सीसैट का पेपर है सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है तो उसमें आप normalization कैसे डिसाइड करेंगे, ठीक है, कि कौन सा सीसैट का पेपर इजी था, कौन सा टफ था, किस बच्चे को क्वालिफाई कराना है, कौन सा बच्चा क्वालिफाइंग नंबर पाके भी फेल हो रहा है। ठीक है, तो ये सभी विवाद सामने हैं, इसीलिए normalization का जो टॉपिक है ये रेज हुआ है। और इसीलिए सभी देखिए यहाँ पे जो अभ्यर्थी हैं, ठीक है, ये सभी ने इस विवाद को सामने रखा है आयोग के। देखिए अभी तो धरना चल रहा है, देखिए जो क्लेरिफिकेशन है ये कल शाम तक हो जाना सुनिश्चित है। अब ये संकेत कहाँ पे मिलता है ये सभी बातों के ऊपर यहाँ पे अगर आप ये नोटिफिकेशन देखे हों, ठीक है, आपने इसमें देखा था सात और आठ दिसंबर का डेट इन्होंने आगे प्रस्तावित किया था एक पत्राचार में। ये कोई नोटिफिकेशन नहीं है, ठीक है, यह सिर्फ एक गोपनीय पत्राचार था जो बाहर निकल के चला आया। ठीक है, ये विशेषकर सभी डिस्ट्रिक्ट के जो मजिस्ट्रेट हैं उनके लिए जारी किया गया था, लेकिन कोई शुभचिंतक होते ही हैं तो ये बाहर चला आया। ठीक है, अब हम इसमें देखिए एक प्रमुख बिंदु पे फोकस करें तो यहाँ पे आपको एक हिंट मिलता है। ठीक है, वो हिंट क्या है इसके ऊपर अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप निश्चित रूप से देख पा रहे होंगे कि दिनांक सत्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक अवश्य उपलब्ध कराने का कष्ट करें। ठीक है, एक तरह से जो आयोग है, जो आयोग के सचिव हैं, उन्होंने सभी जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, ठीक है, उनसे सहमति मांगी है सत्रह अक्टूबर तक। ठीक है, तो जाहिर सी बात है उनके पास अगर सभी जो भी अनुमति उन्होंने मांगी है वो मिल जाता है, केंद्र आवंटित हो जाते हैं, उसके बाद जो इस समय विवाद की घड़ी है उन सभी को मद्देनज़र रखते हुए, यानी कि कल दिनांक सत्रह अक्टूबर को शाम तक आपका नोटिफिकेशन आने की असीम संभावना है। और एक महत्वपूर्ण बात और भी देखिए, उसके बाद से आपके एग्जाम में मात्र बचते हैं दस दिन। दस दिन पहले दोस्तों एडमिट कार्ड आना भी ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि प्रत्येक विद्यार्थी घर पे तो होता नहीं, वो कहीं ना कहीं होता है अपने एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। तो 10 दिन आयोग खुद देता है, ठीक है। तो कल के बाद से केवल 10 दिन बचे हैं, तो कल आपका शाम तक नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके एग्ज़ाम को डेट को लेकर, आपके एग्ज़ाम के पोस्टपोन को लेकर, ये सभी डाउट्स कल क्लियर हो जाएंगे। बस आज के वीडियो में इतना ही।